Hello everyone, this is Mujeeb and welcome back to your own channel Treasure of Knowledge. Students, आज इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ Report. जी हाँ स्टूडेंट्स, आपका जो लेटेस्ट ब्लूप्रिंट जारी किया गया है उसमें जो आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, वो जो क्वेश्चन नंबर फाइव है वो यही क्वेश्चन है आपकी Report का। जी हाँ स्टूडेंट्स, अगर आप अपने ब्लूप्रिंट को चेक करेंगे, इंग्लिश का जो ब्लूप्रिंट है उसमें जो क्वेश्चन नंबर फाइव है उसमें आपको देखने को मिलेगा लॉन्ग कंपोजिशन, Report, आर्टिकल्स और डिबेट। तो ये जो Long report का जो क्वेश्चन है ये सबसे ज़्यादा परीक्षाओं में पूछा गया है, जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन कराने वाला हूँ। जी अगर आप पिछले वर्षों के पेपर्स को उठा के देखेंगे तो ये जो Long report आपको यहाँ पर बताई जा रही है ये सबसे ज़्यादा पूछी गई है। तो इस साल भी आपकी जो परीक्षा होने वाली है उसमें भी इस Long report के आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो आपकी Report आएगी ये फोर मार्क्स की आएगी। जी हाँ, आपका जो परीक्षा का पैटर्न है इसको चेंज कर दिया गया है और जो आपका एग्जाम होगा वो एट्टी मार्क्स का होगा, इसलिए इसमें से भी मार्क्स को कम कर दिए गए। पहले आपकी जो Long report आती थी वो आपके सिक्स मार्क्स की आती थी। जी हाँ, तो अब सिक्स मार्क्स की Long report नहीं आकर अब ये ओनली फोर मार्क्स की आएगी। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि Long report के मतलब जो Report आएगी, Report के और में Report ही आती है, मतलब आपके लिए कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है कि आप इस क्वेश्चंस के अथवा का कोई दूसरा क्वेश्चंस कवर कर सके। आपको Reports को कवर करना होगी क्योंकि Report के और में आपकी Report आती है जो कि पूरे फोर मार्क्स की आएगी। क्वेश्चन नंबर आपका जो फाइव है वो यही क्वेश्चन है, तो फोर मार्क्स की आपकी Report आएगी जो आज इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे। ओके स्टूडेंट, सारी चीज़ें आपको मैंने पहले से क्लियर कर दी है। एट्टी मार्क्स का पेपर होगा, किस तरह से पेपर सेट किया जाएगा, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। फिलहाल मैं आपको इस वीडियो के अंदर Long report को एक्सप्लेन कराने वाला हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको इसके क्वेश्चंस को रीड करके बता देता हूँ, इसको एक्सप्लेन करा देता हूँ किस टाइप से इसका क्वेश्चन आता है जो परीक्षा में बहुत बार पूछी गई है। तो देखिए हमारा जो क्वेश्चन है यहाँ से स्टार्ट होता है, इसमें क्या कुछ कहा गया है पहले हम इसको समझ लेते हैं। देखिए स्टूडेंट, इसमें यहाँ पे बताया जा रहा है कि last Monday you went to the hospital to see a friend, मतलब कि पिछले मंडे को, लास्ट मंडे को आप एक hospital गए थे अपने फ्रेंड को देखने। अब फ्रेंड की जगह पर आपका रिलेटिव भी लिखा जा सकता है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन में अगर वो फ्रेंड का है तो आप आंसर में फ्रेंड यूज़ कर लीजिएगा, अगर वो रिलेटिव का यूज़ करे तो आप आंसर में रिलेटिव यूज़ कर लीजिएगा। फ्रेंड या रिलेटिव दोनों में से कुछ भी दे सकते हैं। ओके, तो last Monday you went to the hospital to see a friend, पिछले मंडे को आप एक hospital गए थे अपने फ्रेंड को देखने के लिए। हु वाज एडमिटेड देयर, मतलब जो वहाँ पर एडमिट था, मतलब हु का मतलब यहाँ पे निकलेगा जो, ठीक है, हु का मतलब क्या निकलेगा यहाँ पे, जो। हु वाज एडमिटेड देयर, जो वहाँ पर क्या था, एडमिट था, मतलब कि भर्ती था, ठीक है। यूजिंग द फॉलोइंग इनपुट्स, आपको जो इनपुट्स दिए जा रहे हैं उन इनपुट्स का मतलब कि जो आपको क्लूज दिए दिए जा रहे हैं उनका यूज़ करते हुए describe in about hundred words your visit. तो आपको हंड्रेड वर्ड्स में डिस्क्राइब करना है आपकी विजिट को, आपकी जो विजिट हुई आप अपने जो फ्रेंड को या फिर अपने जो रिलेटिव उसको देखने के लिए एक hospital गए थे, तो वहाँ पर आपने क्या कुछ देखा, ये सारी चीज़ें इन पॉइंट्स की हेल्प से आपको डिस्क्राइब कर देना है, एक Report तैयार कर देना है अबाउट हंड्रेड वर्ड्स में। ओके स्टूडेंट्स, क्वेश्चन क्लियर हुआ। चलिए इसके ऑप्शन देख लेते हैं, इसके पॉइंट देख लेते हैं। देखिए आपको जो पॉइंट्स दिए जा रहे हैं इनकी हेल्प से आपको Long report को कंप्लीट करना है। फर्स्ट है आपका registration counter, people in front of doctors room, surgical ward, nurses attending, medical ward, patients laying on their beds.
देखिए स्टूडेंट्स, Long report का आंसर बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि सबके साथ ऐसा होता है, कभी ना कभी हमें hospital जाना होता है। हम या तो अपने आप को चेक कराने के लिए, दिखाने के लिए hospital जाते हैं, या फिर हम अपने किसी भी रिलेटिव को, फ्रेंड को देखने के लिए hospital जाते हैं। तो hospital में आप क्या-क्या देखते हैं, कुछ चीज़ें कॉमन है, जो चीज़ें आपको पता है कि जब hospital जाते हैं तो आपको पहले काउंटर पर जाना होता है, वहाँ से आपको प्रिस्क्रिप्शन लेना होता है और फिर सारी चीज़ें हमें वहाँ पर रजिस्ट्रेशन काउंटर पर जाना होता है और सारी चीज़ें आपको खुद पता होंगी। तो वही आंसर हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो चलिए हम इसका डायरेक्टली आंसर समझते हैं। तो देखिए स्टार्टिंग में आपको हेडिंग लिख देना है A visit to a hospital, ठीक है। A visit to a hospital मतलब एक hospital की आपकी विजिट है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए हमारा आंसर कैसे बनेगा, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको एक्सप्लेन कराया हुआ है जो आपसे ईजिली तरीके से लर्न हो जाएगा। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अदरवाइज आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन एक बार वीडियो में इसको समझ लीजिए, अच्छे तरीके से Report को समझ लीजिए, मैं आपको वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन कराता जाऊँगा। देखिए स्टार्टिंग में आपको हेडिंग लिख देना है A visit to a hospital, ठीक है, ये हमारी हेडिंग हो गई, ठीक है स्टूडेंट। इसके बाद देखिए हमारा आंसर स्टार्ट होगा लास्ट मंडे। यू की जगह पर आपको यहाँ पे आई कर देना है, क्योंकि देखिए क्वेश्चन में आपसे कहा गया था कि you went मतलब कि आप गए थे, तो अब आप आंसर लिख रहे हैं तो यू की जगह पे आई बन जाएगा, मतलब I went मतलब मैं गया था। तो हमारा आंसर होगा last Monday I went to the hospital to see a friend, मतलब कि लास्ट मंडे मैं एक hospital गया था अपने फ्रेंड को देखने, या फिर अगर रिलेटिव है क्वेश्चन में तो रिलेटिव लिख लीजिएगा, ठीक है। Last Monday I went to the hospital to see a friend या फिर रिलेटिव, मतलब कि पिछले मंडे को मैं एक hospital अपने फ्रेंड को या रिलेटिव को देखने के लिए गया था। Who was admitted there, जो कि वहाँ पर भर्ती था। Who was admitted there मतलब जो वहाँ पर भर्ती था। देखिए आगे हमारा आंसर बनेगा as I enter the building, as मतलब चूंकि जैसे ही मैंने उस बिल्डिंग में एंटर किया मतलब प्रवेश किया, I saw some people waiting to be registered. I saw मतलब मैंने देखा, सम पीपल मैंने कुछ लोगों को देखा, वेटिंग टू बी रजिस्टर्ड मतलब कि अपना रजिस्टर्ड कराने के लिए, मतलब कि रजिस्ट्रेशन कराने के लिए, पर्चा कटवाने के लिए कुछ लोगों को मैंने देखा। While other standing in queues in front of doctors room, जबकि दूसरे जो लोग थे वो एक लाइन में कतार में खड़े हुए थे डॉक्टर्स के रूम्स के सामने। डॉक्टर्स रूम मतलब एपोस्ट्रोफी एस है, मतलब कि जो डॉक्टर्स के रूम होते हैं, डॉक्टर्स के रूम्स के सामने कुछ लोग लाइन में खड़े हुए थे, कतार बनाकर, पंक्ति बनाकर खड़े हुए थे। इन फ्रंट ऑफ का मतलब होता है के सामने, क्यूज मतलब होता है रो मतलब कि लाइन, कतार, ठीक है। तो इस लाइन को एक बार अच्छे तरीके से समझ लीजिए। While others standing in queues in front of doctors rooms, जबकि कुछ लोग जो थे, दूसरे लोग जो थे वो डॉक्टर्स के रूम्स के सामने कतार में खड़े हुए थे। मतलब कि देखिए सबसे पहले आप जाएंगे तो रजिस्ट्रेशन काउंटर पर जाएंगे, आप अपना पर्चा कटाएंगे, आपका पर्चा कट गया, उसके बाद आप डॉक्टर को चेक कराने के लिए जाएंगे तो डॉक्टर्स के रूम के सामने लाइन लगी होती है, जो पहले से पहुंच गए होते तो उसके सामने आपको भी लाइन में खड़ा होना पड़ता है। सारी चीज़ें कॉमन है, सबके साथ होती है, कोई नई बात नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए I went past them to the first floor, मैं वहाँ से गुजरता हुआ फर्स्ट फ्लोर की तरफ बढ़ा, ठीक है, मैं फर्स्ट फ्लोर चला गया। फर्स्ट फ्लोर देखिए आपको पता होगा ग्राउंड फ्लोर होता है, फर्स्ट फ्लोर होता है, सेकंड फ्लोर होता है, मैं फर्स्ट फ्लोर पर चला गया। उसको there I saw the surgical ward, वहाँ पर मैंने सर्जिकल वार्ड्स को देखा, with patient laying on their beds. तो वहाँ पर मैंने सर्जिकल वार्ड में क्या देखा, कुछ जो पेशेंट्स थे वो अपने बेड्स पर लेटे हुए थे। लेइंग मतलब होता है लेटे हुए ना, तो जो मरीज थे वो अपने बेड्स पर मतलब अपने बिस्तरों पर लेटे हुए थे। And nurses were attending to some of them, और जो नर्स थी वो नर्सेज उन पेशेंट्स में से कुछ पेशेंट्स को अटेंड कर रही थी, मतलब कि या तो उनको बॉटल लगा रही थी या इंजेक्शन लगा रही थी या फिर उनका जो भी कुछ ट्रीटमेंट था वो नर्सेज उनको अटेंड कर रही थी, ठीक है। Then came the medical ward, उसके बाद मेडिकल वार्ड में आ गया। And I saw my friend laying on a bed, उसके बाद मैंने आई सा मतलब मैंने देखा माय फ्रेंड मतलब मैंने अपने फ्रेंड को देखा लेइंग ऑन अ बेड जो कि एक बेड पर लेटा हुआ था, ठीक है students. Then came the medical ward में उसके बाद मेडिकल वार्ड में आया और मैंने अपने फ्रेंड को देखा जो कि बेड पर लेटा हुआ था। इसके बाद देखिए students, he gave me a faint smile, मतलब कि he gave me a faint smile, उसने मुझे एक हल्की सी स्माइल दी, उसने मुझे एक हल्की सी मुस्कान दी। फेंट मतलब होता है हल्की सी, मतलब कि अपने मित्र को देखने, तो जब आपके फ्रेंड ने आपको देखा होगा तो उसकी जो इमोशनल फीलिंग होगी तो उसने आपको देखकर एक हल्की सी मुस्कान दी, मतलब आपको देखकर वे आपका जो मित्र था वो मुस्कुरा गया, क्योंकि आप उसको देखने के लिए, उसकी खैरियत जानने के लिए, उसके हालचाल पूछने के लिए hospital गए, ठीक है। इसके बाद देखिए स्टूडेंट आगे लिखा गया एंड सेड that, मतलब सेड that मतलब कि आपके फ्रेंड ने कहा, क्या कहा, ही वॉज गेटिंग बेटर, कि अब वह अच्छा हो रहा था, ठीक है, मतलब कि अब उसकी जो सेहत है, उसकी जो हेल्थ है उसमें इंप्रूवमेंट आ रहा है, अब वह स्वस्थ हो रहा है, अब वह ठीक हो रहा है, ये आपके फ्रेंड ने आपको बताया, ठीक है। इसके बाद देखिए student, I stayed with him for about an hour, मतलब आई स्टेड विथ हिम, मैं उसके साथ ठहरा। ये सारी चीज़ें जो आ रही हैं ना ये पास्ट में आएंगी। कोई भी जो Report होती है, कोई भी इंसिडेंट आप कोई भी इवेंट को आप बताएंगे तो उसके लिए आप वी टू का यूज़ करते हैं ज़्यादातर, क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनेट में होता है, इसलिए स्टे की सेकंड फॉर्म होती है stayed. I stayed with him for about an hour, मैं उसके साथ लगभग एक घंटे ठहरा। And then took my leave, और उसके बाद मैंने अपनी विदा ली, प्रोमिसिंग टू विजिट अगेन, उससे ये वादा करते हुए कि मैं दोबारा उसको देखने आऊँगा, ये वादा करते हुए, ये प्रॉमिस करते हुए मैंने वहाँ से विदा ली और वापस मैं आ गया, ठीक है। तो ये आपकी एक विजिट थी जो कि एक hospital थी जिसको आपने डिस्क्राइब कर दिया है कि hospital में अपने फ्रेंड को देखने गए थे। जो जो क्वेश्चंस आपको दिए गए थे, जो पॉइंट्स आपको दिए गए थे, उन पॉइंट्स की हेल्प से, उन पॉइंट्स का यूज़ करते हुए आपने एक सिंपल लैंग्वेज में ईजिली तरीके से एक Report को तैयार कर लिया है। तो अब आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर मुझसे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद होगी तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और इसके अलावा आपको और भी Long reports के ऊपर वीडियोस चाहिए तो बिल्कुल उनके ऊपर वीडियोस बनाई जाएंगे। आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि 95 प्लस की सीरीज स्टार्ट कर दी है, इसलिए वीडियोस को देखते रहिए, सीखते रहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां जाकर मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। Thanks for watching.